हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए धमाकेदार वीडियो में। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको देने वाला हूं तीन स्टॉक। तीनों स्टॉक आपको आने वाले समय में मल्टी बैगर बन सकते हैं क्योंकि ये तीनों स्टॉक बहुत ज़्यादा फंडामेंटली करेक्ट हैं। मैंने इसको रिसर्च करके आपके पास लेके आया हूँ। फंडामेंटली करेक्ट मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि मैं जो इस पर पैरामीटर अप्लाई किया हूँ वो फुलफिल कर रहे हैं। आप भी लास्ट में अप्लाई कर लेना, बट मैं आपको पैरामीटर बता देता हूँ। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दो एंड अपने दोस्तों में शेयर कर दो, जो आने वाले समय में बहुत ज़्यादा पैसा कमाना चाहता है वो इस वीडियो को देख सके और इन शेयर में इन्वेस्ट कर सके एंड फर्दर रिसर्च कर सके। उससे पहले मैं बता दूं मैं कौन सा कौन सा पैरामीटर इसमें देखा हूं, तो आपको मैं बताऊं, मैंने इसका जो निकाला है वो सेल्स ग्रोथ 20% से ज़्यादा होना चाहिए। मैं एक ये तीनों स्टॉक का जो सेल्स ग्रोथ है वो 20% से ज़्यादा है एंड प्रॉफिट ग्रोथ भी 20% से ज़्यादा है। एंड जो इसमें डेट है इन तीनों कंपनी में, जो कर्जा है वो बहुत ना के बराबर है। कर्जा माने ना मान सकते हैं, ना के बराबर आप मान सकते हैं कि कर्जा इसमें ज़्यादा नहीं है। तो इसके माने ये फंडामेंटली बहुत ज़्यादा करेक्ट है। एंड मैं बात करूँ इसमें प्रमोटर होल्डिंग, तो तीनों स्टॉक में जो आपको बताने वाला हूँ प्रमोटर होल्डिंग 50% से ज़्यादा है। तो एक ये गुड साइन है कि इसमें प्रमोटर होल्डिंग 50% से ज़्यादा है। एंड म्यूचुअल फंड होल्डिंग भी इसमें बहुत अच्छा खासा इन्वेस्ट कर रखे हैं इन सभी स्टॉकों में। तो पहला स्टॉक मैं आपको बताऊं तो आप लोग देख सकते हो जो मेरा पहला स्टॉक है वो कितने प्राइस का है, आप लोग देख सकते हो आठ सौ सत्तर रुपये का है। एंड इसने एक साल के अंदर बयासी परसेंट का रिटर्न भी दिया है। तो आपको अभी इसमें वेट करना है क्योंकि अभी इसमें नहीं इन्वेस्ट करना है, क्योंकि ये अभी आपको डिस्काउंट पे नहीं मिल रहा है। इधर आपको डिस्काउंट पे मिल रहा था बट आप इन्वेस्ट नहीं कर पाए होंगे। आपको थोड़ा वेट करना है, जब ये स्टॉक आठ सौ रुपये में मिले या साढ़े आठ सौ रुपये में मिले तो आपको इसमें बाय करना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा करेक्ट फंडामेंटली स्टॉक है। मैं बात करूँ पाँच साल के अंदर रिटर्न, तो पाँच साल के अंदर दो सौ उनतालीस परसेंट का रिटर्न मिला है। एंड मैं बात करूँ इसका मार्केट कैप के बारे में, तो आप लोग देख सकते हो जो मार्केट कैप है इस कंपनी का वो सात हज़ार करोड़ रुपया है। तो मार्केट कैप बहुत कम है। मैं पहले ही बता रखा हूँ कि ये सब तीनों स्टॉक जो है वो स्मॉल कैप कंपनी है। तो स्मॉल कैप में पैसा डूबने का तो चांस रहता है, बट जब पैसा बनेगा ना, यदि आप अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट करेंगे स्मॉल कैप के, बट पैसा जब बनेगा ना तो मल्टी बैगर पैसा देगा आपको, तीस गुना, चालीस गुना, पचास गुना, सौ गुना रिटर्न मिलेगा आपके पैसे का। एंड जो बावन वीक में हाई बनाया था, इधर देख ही सकते हो, वो नौ सौ सत्ताईस रुपये का बनाया था। एंड जो बावन वीक में लो बनाया था, इधर देख सकते हो चार सौ पंद्रह रुपये का। और जो ये स्टॉक का नाम है ये मैं आपको बताऊं तो आपने इस स्टॉक का नाम नहीं सुना होगा, आप लोग इधर सुन सकते हो। ये नाम है स्टॉक का, ई मुद्रा करके स्टॉक का नाम है। ये करते क्या है मैं बताऊं, ये डिजिटल सिग्नेचर, डिजिटल प्रोडक्ट ये प्रोवाइड करती है सरकार को। तो ये अपने सेक्टर में एक यूनिक प्रोडक्ट देती है सरकार को, जिससे ये फ़ायदा हो सकता है। एंड मैं बात करूं दूसरे स्टॉक के बारे में तो आप लोग देख सकते हो जो दूसरा स्टॉक है अभी रिसेंटली आप लोग इधर ही देख सकते हो, ये जो दूसरा स्टॉक है छः महीने के अंदर तिरानवे परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड किया है, क्योंकि ये फंडामेंटली बहुत ज़्यादा करेक्ट है, तभी इसमें सब लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं ऐसे स्टॉक में। एंड आप भी अभी इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड जो शेयर प्राइस चल रहा है स्टॉक का आप लोग इधर देख सकते हो चौबीस सौ अड़सठ रुपया चल रहा है। तो शेयर प्राइस मत देखिए, आपको इन तीनों स्टॉक में आपको पैसा डिवाइड करके लगाना है। जैसे आप साठ हज़ार लगाना चाहते हो तो बीस बीस हज़ार तीनों स्टॉक में आप लगा सकते हो एंड उसे भूल जाना है आपको कुछ समय के लिए। एंड मैं बात करूँ एक साल के अंदर रिटर्न, तो आप लोग देख सकते हो एक साल के अंदर रिटर्न चौरानवे परसेंट का रिटर्न। अभी जो इसमें खास बात है कि अभी ये कुछ डिस्काउंट पे मिल रहा है, सात आठ परसेंट के डिस्काउंट में ऑलमोस्ट मिल रहा है। तो अभी इसमें एंट्री बनाने का अच्छा समय है कि आप इसमें एंट्री बना सकते हो अपना। एंड मैं बात करूँ इसका मार्केट कैप के बारे में, तो मार्केट कैप देख सकते हो आप लोग अभी इसका दस करोड़ के आसपास है, आप मान सकते हो साढ़े दस करोड़ तक का आप मान सकते हो इसे। तो मार्केट कैप भी ज़्यादा इस स्टॉक का नहीं है। और डेट तो मैं पहले बता रखा हूँ कि डेट तो जीरो के बराबर है इन सब स्टॉक में। एंड जो बावन वीक में हाई बनाया था वो आप लोग देख सकते हो अट्ठाईस सौ सैंतालीस रुपये का हाई बनाया था। एंड बावन वीक में जो लो बनाया था वो एक हज़ार बानबे रुपये का। तो अभी मार्केट नीचे चल रहा है और ये तीनों स्टॉक में फंडामेंटली करेक्ट है, तो इनमें जितना क्वांटिटी आपको मिले उसमें बाय करना चाहिए आपको धीरे धीरे। जैसे मार्केट रिकवर होगा ये सारे स्टॉक इतना तेज़ भागेंगे कि आपको दोबारा नहीं मिलेगा। एंड मैं बात करूँ स्टॉक का नाम क्या है, तो आप लोग इधर देख सकते हो कि स्टॉक का नाम आपको पता ही होगा ये स्टॉक के बारे में, Prudent corporate advisory service limited करके है। ये क्या प्रोवाइड करती है, जो आप इन्वेस्ट नहीं करते हो, जैसे सी डी एस एल है, एंजल वन है, ये सब है ना, उसी प्रकार की ये सर्विस प्रोवाइड करती है। बट वो सारे बहुत ज़्यादा वो हो गए, उनके मार्केट कैप बहुत ज़्यादा हो गए, तो वो उतना ग्रो नहीं कर पाएंगे। ये इसका मार्केट कैप कम है तो ये ग्रो होने का ज़्यादा चांस है और इसका जो फंडामेंटल है वो बहुत ज़्यादा करेक्ट है। ये अपना बिजनेस को बहुत एक्सपेंड कर रहा है, बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है, तो इसीलिए ये थोड़ा मुझे बेस्ट लगा, तो मैं सोचा कि आपको मैं बता दूं कि इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड मैं बात करूं जो मेरा फेवरेट स्टॉक है, तीसरा स्टॉक, तो आप लोग देख सकते हो तो इसका अभी आपको जो ये स्टॉक है अभी आपको ये ऑलमोस्ट दस परसेंट के डिस्काउंट पे मिल रहा है। ये मेरा फेवरेट स्टॉक है, मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ। एंड जो इसने रिटर्न प्रोवाइड किया है छः महीने के अंदर वो इकतालीस परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड किया है। एंड जो शेयर प्राइस चल रहा है इसका आप इधर लोग देख ही सकते हो पंद्रह सौ तैंतीस रुपया चल रहा है अभी। <clears throat> मैं ये स्टॉक मैं हमेशा अपने वीडियो में बताता रहता हूँ, इस पर मैं बहुत सारा वीडियो बना रखा हूँ कि इस पर आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ये फ्यूचर का स्टॉक है, आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न देगा। बट आप लोग यदि मेरा वीडियो छः महीने पहले देखे होते तो आपको अभी इकतालीस परसेंट का रिटर्न इसमें मिल गया होता। फिर भी अभी देर नहीं हुआ, अभी ये बहुत ज़्यादा स्टॉक आपको पैसा बना के देगा। आप लोग देख ही सकते हो जो इसका मार्केट कैप है वो एक साढ़े इक्कीस हज़ार करोड़ रुपया है। तो मार्केट कैप कुछ ज़्यादा नहीं है इसका, ये अभी आने वाले समय में बहुत ज़्यादा अपना मार्केट कैप इंक्रीज करेगा। एंड बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर इसमें पैसा लगाएंगे। अभी तो मैं बोलूँ इसमें म्यूचुअल फंड वाले बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं, जितना स्टॉक ये धीरे धीरे नीचे गिर रहा है उतना ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं म्यूचुअल फंड वाले इसमें, क्योंकि ये बावन वीक में देख लो, बावन वीक में सत्रह सौ पंद्रह रुपया गया था, सत्रह सौ पंद्रह रुपये का गया था। एंड जो बावन वीक में लो बनाया था वो नौ सौ अट्ठासी रुपये का लो बनाया था। और आप यही अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये डिविडेंड यील्ड नहीं प्रोवाइड कर रही है। इसके माने जो भी मुनाफा हो रहा है, जो भी कुछ हो रहा है, शेयर जो ये कंपनी आपने आपको एक्सपेंड कर रही है, तो एक्सपेंड करेगी तभी उसको और रेवेन्यू ग्रो रेवेन्यू मिलेगा एंड और सेल्स होगा एंड और प्रॉफिट होगा, तभी आपको रिटर्न देगा। एंड मैं स्टॉक का नाम बताऊँ तो आपने इसमें इन्वेस्ट भी कर रखा होगा, एफ एल इंडिया, आपको ये पता ही होगा स्टॉक करता क्या है। ये एडवर्टाइजिंग कंपनी है, जितने सारे लोग हैं सबको ये प्रोवाइड करता है। ये पेरेंट कंपनी है इंडिया की, तो आपको लोगों को पता ही होगा मार्केट इसका बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आने वाले समय में सब लोग बहुत ज़्यादा बिजनेस करने वाले हैं। जितना बिजनेस करेंगे उतना सब लोग उसको एडवर्टाइजिंग में पैसा खर्च करेंगे। तो एडवर्टाइजिंग कंपनी है, ये पेरेंट कंपनी है सबकी, तो ये आने वाले समय में आपको पैसा बहुत ज़्यादा बना के देगी। तो मैं बात करता हूँ कि तीनों स्टॉक में आप बीस बीस हज़ार यदि साठ हज़ार रुपया इन्वेस्ट करना चाहते हो तो बीस बीस हज़ार रुपया इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड आप जितना भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं, बट इक्वल अमाउंट में सारे स्टॉक में पैसा लगाना। और आप इसमें लगाने से पहले इन तीनों स्टॉक के बारे में थोड़ा और फर्दर रिसर्च कर लेना। मैंने तो कर ही लिया है, आप अपनी तरफ से भी कर लेना, फिर उसके बाद पैसा लगाना।